हेलो गाइस कैसे हैं आप लोग तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं लूनर इवेंट कब आने वाला है और जो हम लोग का अलग अलग इवेंट्स हम लोग को इसकिन्स के लिए हैं वो सब कब आने वाला है तो बेसिकली हम लोग आज पूरा कैलेंडर के बारे मैं बात करेंगे कि कौन सा इवेंट कब आने वाला है क्लाश अफ्रांस में फैबरी मंत में तो वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाला है वीडियो को जल्दी से लाइक कर दो चैनल को सब्स्राइब कर दो चलो वीडियो को शुरू करते हैं तो 1st February को हम लोगों को एक नया गोड़ पास देखने को मिलेगा जिसमें हम लोगों को रॉयल चैंपियन का स्किन देखने को मिलेगा जो कि मैं पहले ही हफ्ते दिन पहले ही अपने टेलिग्राम चैनल पर दिखा चुका हूं कैसा स्किन रहने वाला है तो उसके लिए हम लोग को चैलेंजेस देखने को मिलेगा मलब उसका जो इसकीन है वो शो करेगा एक चैलेंज में हम लोगों को और उसके बाद हम लोगों को एक से तीन तारीक के बीच में हम लोगों को एक ट्रूप इवेंट देखने को मिलेगा जिसमें से होप सो की ड्राइगन इवेंट ही होने वाला है जिसमें हम लोगों का king का skin मिलेगा देखने को जो कि बहुत awesome है मेरा तो personal favorite skin रहा है वो अभी तक और साथ ही साथ एक तारीक को हम लोगों को clan war league भी देखने को मिलेगा मतलब की परसों से और उसके बाद 5 तारीक से 7 तारीक तक हम लोगों को 2x star bonus मिलेगा हम लोगों को dragon festival यानि की lunar event challenge आने वाला है इवेंट आने वाला है उसका नाम ये लोग रखे हैं dragon festival जैसे की cookie rumble था और mash up madness था तो वैसी इसका dragon festival रखे हैं तो मैं पहले ही बता चुका हूँ कि ये पूरा मन जो है dragon theme पे रहने वाला है तो उसके बाद हम लोगों को आर्ट से एक इस तारीक जो की dragon theme, dragon festival के साथ ही हम लोगों को lunar challenge एक मिलेगा जिसमें की हम लोगों को queen का skin हम लोगों को show करेंगे वो एक challenge में दिखा करके एक base दे करके उसका skin show करेंगे और plus फिर 12 से 14 तारीक को हम लोगों को 70% troop discount मिलेगा यानि की super troop हम लोगों को जो discount मिलता है जो हर month ही मिलता है तो ह हम लोगो 12 से 14 तारीक को ही मिलेगा तीन दीन रहेगा मतलब की जिसमें तो मुझे लग रहा है कि सिर्फ लोग दो ही दिने से यूज कर पाएंगे 12 और 13 को क्योंकि 14 फिर मेरा बोलने का मतलब यह था कि भाई कोई भी किसी को भी घर में कुछ भी काम पड़ सकता भाई कहीं समानी लाने बोल दिया जाए घर पे या फिर कुछ वैसा कुछ भी हो सकता गलत वे मत लो यार खैर जो भी तो उसके बाद हम लोगों को next देखने को मिलेगा 15 से 17 तारीक को हम लोगो एक troop event देखने को मिलेगा जो कि most probably हम लोगों को electro dragon का event देखने को मिलने वाला है उसके बाद हम लोगों को फिर 19 से 21 one gem army boost जो कि मुझे नहीं लगता कोई use करते हैं क्योंकि मैं तो हमेसा neglect कर देता हूँ इसे कब आता कब जाता पता ही ने चलता है उसके बाद फिर हम लोगों को नया troop event देखने को मिलेगा 22 से 24 जो कि baby dragon के लिए होने वाला है ये event और उसके बाद finally हम लोगों का वापस से clan games आएगा 22 से 28 सक जो कि भाई इसका इंतजा तो सभी कोई करते रहता है क्योंकि भाई amazing rewards तो क्योंकि नया टॉन हो लोगों के लिए बहुत ज्यादा फाइदे माद रहता है तो वह 26 से 28 तक रहने वाला है तो उसके बाद फिर से कोई नया calendar आएगा फिर से मैं एक नया leak वीडियो बनाऊंगा तो तुम लोग अगर वीडियो को like कर दोगे चैनल को subscribe कर दोगे तो तुम लोगों को next month का भी लीडियो मिल जागा official notification से पहले और अगर तुमने अभी तक टेलिग्राम चैनल जॉइन नहीं किया तो जल्दी से जॉइन कर लो क्योंकि मैं यह जो calendar है उसको मैं अपने टेलिग्राम चैनल पर डालने वाला हूं और अगर तुमने lunar event के leaks वीडियो नहीं का हुआ हूँ और तो भाई अभी अभी जेस्ट मैंने यह टेलिग्राम चैनल पर किंग का एनिमेशन देख लाया हूं बहुत ऑसम एनिमेशन है बहुत ही गजब का है तो वहां पर जाके जॉइन करना और मैं यह वीडियो रात के एक बज़े रिकॉर्ड कर रहा हूं ताकि